साथियों, कभी ना कभी आपके साथ क्या कभी ऐसा हुआ है कि आप सड़क पे चल रहे हैं, अपनी बाइक से चल रहे हैं और किसी के साथ आपकी टक्कर हो गई हो? हुआ तो जरूर होगा। और यदि एक परसेंट यदि आपके साथ ऐसा नहीं हुआ है तो आपने ऐसा तो जरूर देखा होगा किसी ना किसी की टक्कर हो गई होगी। और सपोज करो यदि आपके साथ ऐसा हादसा हो, आप बाइक से जा रहे हैं, कोई गाड़ी के साथ आपकी टक्कर हो जाती है और आप वहां पे बेहोश हो जाते हैं, आप घायल हो जाते हैं और वहां पर खड़े हुए लोग केवल आपकी वीडियो बनाते रहें और आप वहां पर तड़पते रहें, आप वहां पर तड़पते रहें और लोग खड़े होकर के वहां पे कम से कम आधा पौने घंटे तक आपकी वीडियो बनाते रहें जब तक जब तक आपकी मृत्यु ना हो जाए। कैसा लगेगा? ऐसा ही हादसा हुआ है और ऐसी खबर मैंने जब पढ़ी मुझे लगा कि इसके ऊपर आप लोगों को जरूर बताना चाहिए। एक एयरफोर्स का जवान अपनी बाइक से जा रहा था, उसको ट्रक के द्वारा जो है ट्रक के और बाइक के उसमें टक्कर लगती है। लगभग 45 मिनट तक वो एयरफोर्स का जवान सड़क पर तड़प तड़प के अपनी जान दे देता है, लेकिन वहां पे खड़े हुए लोग केवल वीडियो बना करके जो है उसको मोबाइल में कैद कर रहे थे तस्वीरों को। एक के भी दिल में ये नहीं आया कि हम हम इसको कम से कम उठा करके हॉस्पिटल ले जाएं, इसको वहां पर इला, इसका इलाज शुरू करवा देते तो शायद वो जवान आज हमारे बीच जिंदा होता। लेकिन बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है कि सब वहां पर तमाशबीन बन करके उसकी वीडियो बनाते रहे, एक को भी शर्म नहीं आई कि हम इसको उठा करके हॉस्पिटल ले जाएं। एक ऐसा ही मामला सामने आया राजस्थान के बीकानेर से। देखिए, ट्रक बाइक की टक्कर के बाद जवान ने तड़पते तड़पते दौड़ दिया अपना दम। जवान ने, एयरफोर्स के जवान ने तड़प तड़प कर अपना दम तोड़ा है। पूरी बात मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से जो है जवान ने अपना दम तोड़ा और क्या तमाशबीन करके मतलब बन करके वो लोग देखते रहे वहां पर। देखिए पूरी बात आपको जानकारी देता हूं। देखिए यहां पर साफ लिखा है, मदद करने की बजाय वीडियो बनाते रहे लोग और सड़क पर तड़पते हुए मर गया एयरफोर्स का जवान। कितनी शर्मनाक ये घटना है, पूरी घटना देखिए आप यहाँ पे। सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से जख्मी एक युवक सड़क पर तड़पता रहा, लेकिन आसपास मौजूद लोग युवक की मदद करने के बजाय वीडियो बनाते रहे। आखिरकार युवक ने तड़प तड़प कर जो है सड़क पर ही अपना दम तोड़ दिया। और ये उसकी तस्वीर है, हालांकि ब्लर है क्योंकि कहीं ना कहीं आपत्तिजनक हो सकती है ये फोटो। और पूरा विस्तार से देखिए इस मामले को। संवेदनहीनता का यह मामला नया शहर थाना क्षेत्र का है। दरअसल नया शहर थाना क्षेत्र में गजनेर रोड पर चुंगी चौकी के पास एक बाइक आगे चल रहे ट्रक में जा घुसी, जिसमें युवक की मौत हो गई। युवक की पहचान एयरफोर्स के जवान सुनील बिश्नोई के रूप में हुई है। आगे देखिए, नाल एयरफोर्स स्टेशन में तैनात सुनील शुक्रवार शाम बीकानेर से एयरफोर्स स्टेशन की तरफ जा रहा था, तभी आगे चल रहे ट्रक के अचानक ब्रेक लगा देने से बाइक ट्रक में जा घुसी। इस जोरदार टक्कर से बाइक सवार गंभीर रूप से घायल हो गया। संवेदनहीनता की हद तो तब हो गई जब वहां मौजूद लोग उसे अस्पताल पहुंचाने के बजाय घटना का वीडियो बनाते रहे। शर्म आती है ऐसे लोगों के ऊपर कि जो वहां पर एक बंदा जो एक्सीडेंट जिसका हुआ है, जो घायल है, जो परेशान है, जो तड़प रहा है, उसको आप लोग वीडियो बना रहे हो यार। उस समय शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। उस समय कम से कम उसको उपचार करवाते, उसको इलाज करवाते, उसको हॉस्पिटल लेके जाना चाहिए था। देखिए, लगभग 30-40 मिनट तक घायल सड़क पर तड़पता रहा और आखिर वहीं पर उसकी मौत हो गई। खारी गांव से बीकानेर लौट रहे भाजपा जिला प्रवक्ता एडवोकेट अशोक प्रजापत, त्रिलोकचंद गेधर, श्रवण कुमार बोबरवाल आदि को घटना का पता चला तो उन्होंने घटना को तुरंत, मतलब घायल को तुरंत ट्रॉमा सेंटर में पहुंचाया, लेकिन वहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पोस्टमार्टम के बाद आज सुबह सुनील का उसके पैतृक गांव नागौर के झाड़ोदा खुर्ज भिजवाया गया, जहां सैन्य सम्मान के साथ उसका अंतिम संस्कार किया जाएगा। अब पूरी भाई शर्मनाक वाकई ये घटना है कि जहां लोग बेशर्मों की तरह, मूर्खों की तरह, अनपढ़ों की तरह, जाहिलों की तरह वहां पर सिर्फ वीडियो बनाते रहे और उसको देखते रहे तड़पते हुए को। किसी को यह नहीं लगा कि हम उसे हॉस्पिटल में पहुंचा दें, उसका इलाज करवा दें, उसका उपचार शुरू करवा दें, तो शायद एयरफोर्स का ये जवान हमारे बीच होता। और ये मतलब ठीक है, चोट लग गई थी, घायल हो गया था, इलाज होता तो कुछ समय के बाद सही तो हो जाता यार कम से कम। लेकिन जो लोगों ने वैसे छोड़ दिया, अब अपना आप से भी निवेदन करूंगा, यदि आप भी सड़क पर चलते हैं और रास्ते में कभी इस तरह से होते हुए देखें तो उसका उपचार करवाने के, उसका इलाज करवाने के लिए सबसे पहले एक कदम अपना जरूर बढ़ाएं, ताकि वो व्यक्ति हमारे बीच सुरक्षित रह सके। जितनी जल्दी उसका उपचार होने लगेगा उतनी जल्दी वो ठीक हो जाएगा। उम्मीद करता है वो जिस समय कोई व्यक्ति घायल हो जाता है, कोई गिर जाता है, कि कोई मेरे को उठाएगा, कोई मुझे इलाज के लिए लेके जाएगा। वो और ज्यादा उस समय टूट जाता है जब वो तमाशबीन बनते हुए समाज को देखता है कि इस समाज में कोई एक व्यक्ति ऐसा नहीं जो मेरे इलाज के लिए आगे आ सके। धिक्कार ऐसे समाज के ऊपर जो इतना स्वार्थी हो चुका है, सिर्फ वीडियो बना रहे हैं वो लोग, लेकिन उसका मदद और इलाज के लिए नहीं जा रहे हैं। बस इस वीडियो में यहीं तक रखेंगे। चाहूंगा कि एक इस जवान के लिए कम से कम कमेंट के अंदर जय हिंद जरूर लिखें। बस, जय हिंद, जय भारत।